हेलो आप सबका स्वागत है फिर से मेरे इस यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है नागपूर प्रॉपर्टीज और दोस्तो आज हम फिर से आए हैं एमपायर सिटी फिर हम क्यों आए हैं हम इसलिए आए हैं क्योंकि एमपायर सिटी अभी कंपलीट होने जा रहा है दोस्तो इसमें सिमेंट रोड का काम चालू हो गया है आप देख रहे हो यह सिमेंट रोड बन रहा है यह एक रेसिडेंशल और कमरिशल प्रोजेक्ट है जिसमें हमने बहुत ही बहतरीन बहतरीन प्रोजेक्ट में प्लॉट्स देखे थे इस प्रोजेक्ट की खासियत यह थी कि यह सिंगापूर सिटी से लगा हुआ था ग्रीन सिटी से लगा हुआ था कस्तुरी स्क्वेर ये सभी टाउंशिप के बीचो बीचे प्रोजेक्ट था और ये न्यू मनिशनगर से लगा हुआ था दोस्तों हां जी न्यू मनिशनगर ये न्यू मनिशनगर मोजा गोटा पांजरी म शिवरेज लाइन, वाटर लाइन, ड्रेनेज लाइन, इलेक्टरिसिटी और साती साथ गार्डन, स्टिपी इसी का काम यहाँ पे हो चुका है और हम जहां जा रहे है, यह बिलकुल एंपार सिटी है, और यह सिमेंट रोड रेडी होने जा रहा है दोस्तों, अभी यहाँ पे प्लोट्स अविलेबल है हाँ, जो जो लोगों ने अभी तक डिसिजन नहीं लिया है, जो जो लोगों ने यह वीडियो देखा है, बट उन्होंने हिम्मत नहीं की है कि call करने की या call में उनसे बात करने की plot कहा पे है क्या rate है तो मैं उन सभी लोगों से fit से एक बार request करता हूँ जो plot खरीदना चाते है बट उन्होंने अभी तक call नहीं किया वो हमें जल से जल संपर्ख करें क्योंकि आभी plots available है कुछ दिनों बाद ये जो availability है ये भी खतम हो जाएंगी दोस्तों यहाँ पे 1332 square feet से plots available थे 1500, 2000, 2200, 1800, 1600 ये range यहाँ पे available थी पर आभी आप बहुत लखी हो क्योंकि मैं इस वीडियो के अंतरगत आपको ये plots दिखा रहा हूँ इसके आजू बाजू में भी development है लोग रह रहे है घर बने हुए है यहाँ से टॉप के CBC स्कूल जैसे पोदार इंटरनाशनल, रॉयल गुंडवाना पब्लिक स्कूल, SS इंटरनाशनल मात्र मात्र 500 से 1 किलोमेटर के डिस्टंस में है जी हाँ 500 मेटर से 1 किलोमेटर के डिस्टंस में ये सभी टॉप CBC स्कूल यहाँ पे मौजूद है दोस्तों जी इसी के साथ साथ वर्धा रोड, बेसा, बेलत्रुडी, ये मात्र दो किलोमेटर के डिस्टंस में यहां से आपको दिखाई देंगे यहां से आप इजीली ट्रावल कर सकते हो ट्रांसपोर्टेशन, बस फासिलिटी, ओटो फासिलिटी यह सभी आपको वाकिंग डिस्टंस पे मिलती है दोस्तो यह है निव मनिशनगर मौजा गोटाव पांजरी का एमपार सिटी ले आउट और आज आप देख रहे हो नागपूर परपेटी के सीजन में एमपार सिटी जो रेडी हो चुका है बस अभी सिमेंट रोड यहां पे होंगा इसके बाद इलेक्ट्रिफिकेशन का ऑलरेडी काम हो चुका है अभी यहां पे स्ट्रीट लाइट्स हो सबी चीज़े यहां पे बिछाई जाएंगी उसके बाद दोस्तो जो लोग चाते है अपना घर बनाना ओ यहां पर बिलकुल घर बना सकते हैं और अपने सपनों के यह हुए नमबर पे कॉल कीजिए और टाइटल में आपको एक नमबर दिख रहा होंगा उस पे जल से जल कॉल कीजिए आज के वीडियो के लिए बस इतना ही आप सभी का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद बस आप से यही दर्कवास्ट होंगी कि जो लोग यह वीडियो देख रहे हैं ओ इस वीडियो को लाइक करें वीडियो को शेर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और जो भी आपके दोस्ट भाईजान है जो प्लॉट खरीदना चाते हैं उन तक यह वीडियो को आप पहुचाईए धन्यवाद आपका दीन शुब्रे थैंक यू